नमस्ते प्यारे बच्चों, आज हम इस वीडियो में व्यंजकों का गुणा करना सीखेंगे। तो यहाँ पर आपको दो व्यंजक दे रखे हैं, पहला तो है टू एक्स प्लस थ्री और दूसरा है एक्स प्लस चार। इन दोनों का हमें यहाँ पर गुणा करना है और यहाँ पर भी इन दोनों का गुणा करना है। तो इनका गुणा हम कैसे करेंगे, तो इसके लिए क्या करना है कि जो दो ब्रैकेट आपके पास, उनमें से पहले हम एक ब्रैकेट को यहाँ पर खोलने वाले हैं। तो टू एक्स प्लस थ्री इसके पास दो पद थे, इनमें से आप एक पद को पहले रख लेंगे, जैसे हमने रख लिया पहला पद कौन सा, टू एक्स। अब ये जो सेकंड वाला ब्रैकेट है ना, वो आपको ऐसा कैसा यहाँ पर काम में ले लेना है। बीच में किसका चिन्ह था, प्लस का, तो यह आ जाएगा प्लस का तीन, और सेकंड ब्रैकेट आपको ऐसा कैसा काम में ले लेना है। तो यहाँ पर देखिए कि टू एक्स प्लस थ्री था, ये पहला जो ब्रैकेट था इसको हमने टू एक्स को यहाँ रख लिया और टू एक्स उस ब्रैकेट से गुणा हो गया, और प्लस में कौन था, तीन, तीन भी उस ब्रैकेट से गुणा हो गया। तो ऐसे क्या करना होता है कि जब आपको ब्रैकेट में कोई दो व्यंजक दिए जाए तो पहले आपको एक ब्रैकेट को वहां से खोल लेना होता है। अब इस ब्रैकेट में क्या होगा कि जो टू एक्स है ना वो एक्स से गुणा होगा, और टू एक्स को आप एक्स से गुणा करेंगे, मतलब टू एक्स का प्रसार तो होता है वो तो होता है ऐसा दो गुणा एक्स, और गुणा किससे करना आपको इसको एक्स से, तो दो तो दो ही रहेगा, लेकिन एक्स गुणा एक्स आप जानते ही हो एक्स स्क्वायर हो जाता है, तो ये बन जाएगा टू एक्स स्क्वायर। फिर टू एक्स को हम किससे गुणा करेंगे, चार से। टू एक्स का मतलब तो दो गुणा एक्स था, और गुणा किससे करना था इसको चार से, तो ये बन जाएगा चार दूनी आठ एक्स, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा आठ एक्स। तो इसका काम कंप्लीट हो गया। अब बारी है इसकी, तीन को हम एक्स से गुणा करेंगे तो तीन गुणा एक्स किसके बराबर होता है, तीन एक्स के बराबर होता है, और तीन को हम चार से गुणा करेंगे ना तो चार गुणा तीन बारह हो जाएंगे। अब यहाँ पर तो देखो एक्स की घात दो है, यहाँ पर एक्स की पावर एक है ना, और इस जगह भी एक्स की पावर एक है, यानी दोनों एक जैसे हैं, तो इन दोनों को आपको मिलाना पड़ेगा। आठ एक्स भी प्लस का था और तीन एक्स भी प्लस का था, दोनों यहाँ पर प्लस के हैं, दोनों के चिन्ह समान है, इस वजह से दोनों यहाँ पर जुड़ जाएंगे, तो इन दोनों को हम जोड़ देंगे, तो ये तो रह गया टू एक्स स्क्वायर आठ एक्स और प्लस के ही तीन एक्स, तो ये हो गए प्लस के आठ और तीन ग्यारह एक्स हो जाएंगे, और वहां से आपका प्लस का बारह आ ही जाएगा। तो ये हो जाएगा पहले क्वेश्चन का आंसर। सेकंड जो क्वेश्चन है उसमें आपको गुणा करना था एक्स स्क्वायर प्लस टू को किससे, थ्री एक्स प्लस सिक्स से। तो यहाँ भी वही नियम अपन अप्लाई करेंगे। पहला जो ब्रैकेट इसको अपन दो जगह तोड़ देंगे, एक्स स्क्वायर को पहले तीन एक्स प्लस छह से गुणा कर देंगे, तो यहाँ पर रखेंगे एक्स स्क्वायर गुणा तीन एक्स प्लस छह, फिर आएगा आपका कौन, प्लस का दो, और दो को भी हम क्या करेंगे तीन एक्स प्लस छह से यहाँ पर गुणा कर देंगे, तो ये बन जाएगा तीन एक्स प्लस छह। ठीक है, यानी एक्स स्क्वायर को भी तीन एक्स प्लस छह से गुणा कर दिया और दो को भी हमने तीन एक्स प्लस छह से गुणा यहाँ पर कर दिया। अब गुणा में क्या है कि एक्स स्क्वायर को आप तीन एक्स से गुणा करेंगे, एक्स स्क्वायर मीन्स क्या होता है, एक्स स्क्वायर होता है एक्स गुणा एक्स, और एक्स गुणा एक्स को हम किससे गुणा करेंगे, तीन एक्स से, तो ये आएगा गुणा में तीन एक्स। अब संख्यात्मक जो वैल्यू वो तो तीन ही रहेगी ना, तो इसलिए यहाँ पर तो आएगा कितना तीन।
X guna x guna x, यानी एक्स तीन बार गुणा हो गया तो ये बन जाएगा एक्स की पावर तीन। फिर एक्स स्क्वायर को हम छह से गुणा करेंगे ना तो ये छह guna एक्स स्क्वायर तो छह एक्स स्क्वायर ही रह जाएगा। अब दो किससे गुणा होगा, तीन एक्स से, और दो को हम गुणा करेंगे किससे, तीन एक्स से, तो ये तो बन गया तीन दूनी छह और वो है एक्स, तो ये बन जाएगा प्लस में तीन दूनी छह एक्स। फिर दो को हम किससे गुणा करेंगे, छह से, तो ये बन जाएगा प्लस का छह दूनी बारह। इनमें देखो अगर कोई सेम हो एक जैसा मिलने वाला तो उनको मिला देंगे। यहाँ पर तो एक्स की पावर तीन है और कहीं भी पावर तीन है तो इसमें कुछ भी नहीं मिल सकता। यहाँ पर एक्स की पावर दो है तो और कहीं कुछ है नहीं तो इसमें कुछ मिल नहीं सकता। यहाँ पर एक्स की पावर एक है तो इसमें भी नहीं मिलेगा। ये बारह अचर पद है तो इसमें भी कुछ नहीं मिलेगा। तो ये वाला जो क्वेश्चन है इसका जो आंसर है ना वो यही बन जाएगा, इसका ऊपर वाले का आंसर ये बन ही गया था। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, कोई भी दो व्यंजक हो उनको हम आसानी से गुणा कर सकते हैं। यदि आपको ये गुणा करना अच्छे से समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना।